नमस्कार। भारतीय जनता पार्टी, तेलुगू देशम पार्टी और जनसेना पार्टी, ये दोनों जो क्षेत्रीय दल हैं, आपको मालूम है कि ये आंध्र प्रदेश के दल हैं और भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय दल है। इन तीनों का बहुप्रतीक्षित समझौता या गठबंधन शनिवार को उसकी औपचारिक घोषणा हो गई, हो गया। यानी चंद्रबाबू नायडू और जनसेना पार्टी दोनों एनडीए का हिस्सा बन गई हैं, तो एनडीए का विस्तार हो गया है। भारतीय जनता पार्टी की जो लगातार कोशिश है कि एनडीए का विस्तार होता रहे, उसमें नई पार्टियां जुड़ती रहें, खासतौर से भाजपा का ज़्यादा जोर इस समय दक्षिण भारत पर है कि दक्षिण भारत में उसकी सीटें, उसका फुटप्रिंट बढ़े, उसका वोट शेयर बढ़े, उसकी सीटें बढ़ें और उसके सहयोगी दल बढ़ें। ये सब कोशिश है भारतीय जनता पार्टी की। नॉर्थ में, मतलब उत्तर भारत में, पश्चिम भारत में, पूर्वोत्तर भारत में भारतीय जनता पार्टी बहुत ही ज़्यादा मजबूत है, वहाँ उसको कोई चुनौती है नहीं। congress party सबसे बड़ी पार्टी विपक्ष की होने के बावजूद इन क्षेत्रों में उसको चुनौती देने की स्थिति में नहीं है, लेकिन दक्षिण भारत में क्षेत्रीय दल भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देने की स्थिति में भी है और भारतीय जनता पार्टी कर्नाटक को छोड़ दें तो और किसी राज्य में उतनी मजबूत नहीं है। तेलुगु, हालांकि तेलंगाना में उसके उसके फुटप्रिंट बढ़ रहे हैं, विधानसभा चुनाव में उसकी ताकत बढ़ी है, वोट शेयर भी बढ़ा है, सीटें भी बढ़ी हैं। पिछले लोकसभा चुनाव में भी वो वहाँ की सत्रह में से चार सीटें जीती थी। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी का कर्नाटक के बाद तेलंगाना में असर बढ़ रहा है। इस बार उम्मीद है कि केरल और तमिलनाडु जो है उसके लिए नए दरवाजे खुलेंगे दक्षिण के केरल और तमिलनाडु में। लेकिन बात करते हैं चंद्रबाबू नायडू की। मैंने पहले भी एक बार आपको बताया था, ये एक इत्तेफाक की बात है कि चंद्रबाबू नायडू पहली बार जब मुख्यमंत्री बने थे तो वो अपने ससुर यानी एन टी रामाराव से बगावत करके उनकी पार्टी जो है लेकर वो पार्टी तोड़कर मुख्यमंत्री बने। उसके बाद से चुनाव जीतकर दो बार मुख्यमंत्री बने हैं और इत्तेफाक की बात है कि दोनों बार भारतीय जनता पार्टी के साथ उनका गठबंधन रहा है। उन्होंने भाजपा से गठबंधन तोड़ा और वो सत्ता से बाहर हुए। 2004 में तोड़ा, सत्ता से बाहर हुए, 10 साल तक बाहर रहे। फिर 14 में गठबंधन किया, सत्ता में आए, 19 तक रहे, 18 में गठबंधन तोड़ दिया, एनडीए से बाहर चले गए, 19 में फिर चुनाव हार गए। अब उन्होंने फिर से भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन करने का फैसला किया है और, और वो ये कोशिश पिछले चार साल से कर रहे थे। 2018 में वाईआरसीपी से मुकाबले के चक्कर में और ये इस, इस नाराज़गी के कारण कि भारतीय जनता पार्टी उनका साथ उस तरह से नहीं दे रही है जो प्रदेश का बंटवारा है उस, उसको लेकर जो पैकेज है, स्पेशल पैकेज है, उसके मामले में जिस तरह से उनकी अपेक्षा है, तो वो छोड़कर चले गए। उनको लगा कि भारतीय जनता पार्टी सत्ता से बाहर जा रही है और यूपीए जो है सत्ता में आने वाला है, इसलिए वो कांग्रेस के साथ चले गए लोकसभा चुनाव में। लेकिन लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव आंध्र प्रदेश में साथ साथ होता है, आपको पता है। उसका नतीजा जो आया उससे उनको समझ में आ गया कि उनको उनको कुछ जो है मिलने वाला है नहीं, और वो बुरी तरह से हार गए। और पाँच साल सत्ता से बाहर रहने का जो उनका अनुभव है वो अब तक की उनकी राजनीति का सबसे बुरा अनुभव है। उन्हें लगता है कि अगर केंद्र में सत <coughs> उन्हें लगता है कि अगर केंद्र में सत्ता में रहने वाली पार्टी का साथ हो तो राज्य की राजनीति थोड़ा और आसान हो जाती है। सत्ता हो तो और ज़्यादा होती है, सत्ता न हो, विपक्ष में हो तो भी। उन, उनको लगता है कि वाईआरसीपी के आक्रमण से, वाईआरसीपी के अत्याचार से अगर भाजपा का साथ होता, उनका बना रहता, <clears throat> 2018 में छोड़ा ना होता, तो उनके लिए लड़ाई लड़ना ज़्यादा आसान होता। तो उनको पता है कि 2024 के लोकसभा चुनाव का नतीजा क्या होने होने वाला है। मालूम है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार शपथ लेने वाले हैं प्रधानमंत्री पद की, तो उनको मालूम है कि केंद्र में सत्ता में कौन रहेगा। तो इसलिए, और राज्य में वाईआरसीपी यानी जगन मोहन रेड्डी की जो पार्टी है उसकी अलोकप्रियता बढ़ती जा रही है, उससे नाराज़गी लोगों की बढ़ती जा रही है। तो ये एक अवसर है उनके लिए, एक मौका है फिर से सत्ता में आने का। और उनको लगता है कि भाजपा और जो स्थानीय पार्टी है आंध्र प्रदेश की, जनसेना पार्टी, पवन कल्याण की फिल्म स्टार जो है उनकी पार्टी, ये तीनों अगर मिलकर चुनाव लड़ें तो सत्ता में वापसी, राज्य में, राज्य की बात कर रहा हूँ मैं, विधानसभा में सत्ता में वापसी हो सकती है, क्योंकि जगन मोहन रेड्डी की स्थिति खराब है। वैसे जगन मोहन रेड्डी भी चाहते थे कि भारतीय जनता पार्टी के साथ उनका समझौता हो जाए, लेकिन भाजपा को ज़्यादा फायदेमंद लगा टीडीपी के साथ जाना। अब जो समझौते की घोषणा हुई है उन शनिवार को, उसमें भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा मौजूद थे, चंद्रबाबू नायडू तेल, तेलुगू देशम पार्टी के अध्यक्ष मौजूद थे और जनसेना पार्टी के अध्यक्ष पवन कल्याण मौजूद थे। इसमें मोटा मोटा जो है सीटों के बंटवारे का फॉर्मूला तय हो गया है, हालांकि उसकी औपचारिक घोषणा नहीं हुई है। ये समझा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को लोकसभा की छः से आठ, जी हाँ आपने बिल्कुल ठीक सुना, छः से आठ सीटें देने के लिए तेलुगू देशम तैयार हो गई है। उसके अलावा जन जनसेना को, जन जनसेना पार्टी जो है उसको दो सीटें लोकसभा की और बाकी सीटें जो है वो चंद्रबाबू नायडू की पार्टी तेलुगु देशम पार्टी लड़ेगी। आपको याद दिला आपको याद दिला दें 2014 के लोकसभा चुनाव में टीडीपी में टीडीपी ने bjp को चार सीटें दी थी लोकसभा की, इस बार आठ सीटें दी हैं। जबकि पिछले चुनाव में भाजपा का वोट शेयर आंध्र प्रदेश में एक परसेंट भी नहीं था। तो सवाल यह है कि जिस पार्टी का एक परसेंट वोट शेयर नहीं है उसको लोकसभा की छः से आठ सीटें क्यों दे रहे हैं? उसका सबसे बड़ा कारण, सबसे बड़ा फैक्टर है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अपील। विधानसभा में वो उतनी नहीं होती जितनी लोकसभा में होती है। चंद्रबाबू नायडू को मालूम है कि जिस तरह से 2014 में हवा बदल गई थी उनके पक्ष में मोदी के साथ आने से, उसी तरह से 2024 में भी हवा बदल जाएगी नरेंद्र मोदी के साथ होने से। तो प्रधानमंत्री की जो अपील है वो भारतीय जनता पार्टी को नुकसान इसलिए होता है कि उसका संगठन वहाँ है नहीं। लेकिन अगर तेलुगु देशम पार्टी का समर्थन मिलता है, साथ मिलता है, उसका कैडर उसके लिए वोट करता है, उसके लिए काम करता है, तो वो भारतीय जनता पार्टी के लिए फ़ायदेमंद हो जाता है। और लेकिन भारतीय जनता पार्टी की असली स्थिति क्या है, इसका अंदाज़ा आप इस चीज़ से लगा सकते हैं कि भाजपा छः से आठ ही विधानसभा की सीटें लेने को भी तैयार हो गई है। तो 22 से 24 सीटें विधानसभा की पवन कल्याण की पार्टी को मिलेगी और बाकी पर जो है तेलुगु देशम पार्टी लड़ेगी। तो मुख्य रूप से ये तय हो गया है कि भाजपा लोकसभा चुनाव में आंध्र प्रदेश में तेलुगु देशम के साथ एक सम्मानित बड़ा प्लेयर होगी, लेकिन विधानसभा चुनाव में वर्चस्व जो है वो तेलुगु देशम पार्टी का होगा। तेलुगु देशम पार्टी की ओर से चंद्रबाबू नायडू की लगातार कोशिश थी कि किसी तरह से ये समझौता हो जाए, और ये समझौता हो जाए तो उनको लगता है कि इसका उनको बहुत बड़ा फ़ायदा मिलेगा अगर सत्ता में नहीं आते हैं तो भी। ये चुनाव चंद्रबाबू नायडू और उनकी तेलुगु देशम पार्टी के लिए करो या मरो वाला चुनाव है, ये उनके पॉलिटिकल सर्वाइवल का चुनाव है। अगर ये चुनाव बुरी तरह से हार जाते हैं और केंद्र और सत, और राज्य दोनों की सत्ता से दूर रहते हैं तो उनके लिए फिर पॉलिटिकली सर्वाइव करना बड़ा कठिन हो जाएगा। तो ऐसे में चंद्रबाबू नायडू को एक ही विकल्प नज़र आया कि वो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का साथ। देश भर में जिस तरह से हवा है इस समय, जिस तरह जिस तरह की लोकप्रियता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, उसको देखते हुए उनको लगा कि अगर आंध्र प्रदेश में सात चुनाव लड़ें तो फ़ायदा टीडीपी का ज़्यादा है, bjp का कम है। bjp का फ़ायदा दूसरी तरह से है। सवाल यह है कि bjp इसके लिए, इस गठबंधन के लिए तैयार क्यों हुई? पिछली बार आपको मालूम है 2014 में चार सीटें मिली थी bjp को लोकसभा की गठबंधन में, उस दो सीटों पर जीती थी। इस बार उसको उम्मीद है कि तीन या चार सीटों पर जीत सकती है।
लेकिन देखिए, एनडीए और इंडिया अलायंस जो है उसमें सोच के फ़र्क को समझिए। इंडिया अलायंस में जो गठबंधन के साथी दल हैं उनकी कोशिश है कि कौन ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर लड़े, कैसे गठबंधन में जो सीटों का तालमेल है उसमें हमको ज़्यादा से ज़्यादा सीटें मिलें। जबकि भारतीय जनता पार्टी और एनडीए में फ़र्क यह है कि एनडीए भाजपा का सिद्धांत ये है कि सीटें कौन कितनी लड़ता है ये इमैटीरियल है, ये, ये अप्रासंगिक है, इसका कोई मतलब नहीं है। बात यह है कि सीटें जीतता कौन कितनी है, तो ध्यान इस पर देना है कि कौन कितनी सीटें जीतता है। और भारतीय जनता पार्टी का लक्ष्य आपको पता है एनडीए के लिए 400 पार का है, जो प्रधानमंत्री ने लोकसभा में कहा था कि एनडीए 400 पार और भारतीय जनता पार्टी 370 पार। तो अगर 400 पार का लक्ष्य एनडीए के लिए रखना है तो दो काम ज़रूरी है। एक, एनडीए का विस्तार जो चंद्रबाबू नायडू और जनसेना के आने से हुआ है, और भी पार्टियां आने वाली हैं, तो एनडीए का विस्तार होना एनडी, एनडीए के लिए सीटों की संख्या बढ़ने की एक तरह से गारंटी बन जाता है। और दूसरा, ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जीतने की कोशिश। और तीसरा फ़ायदा bjp को यह है कि ये जो बार-बार कहा जाता है कि वो दक्षिण भारत में बहुत कमज़ोर पार्टी है, हालांकि तथ्यात्मक रूप से ये बिल्कुल सही बात नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की 28 सीटें हैं, 131 दक्षिण भारत की जो कुल सीटें हैं लोकसभा की उनमें से, और, और congress party के पास 27 सीटें हैं। फिर भी कहा यह जाता है कि congress party दक्षिण में बहुत मजबूत है और भारतीय जनता पार्टी बहुत कमज़ोर है। तो इस धारणा को भाजपा बदलना चाहती है, पार्टी के स्तर पर भी और गठबंधन के स्तर पर भी। तो चंद्रबाबू नायडू के साथ ये जो समझौता हुआ है उसका भाजपा को भी फायदा मिलने वाला है और तेलुगू देशम को भी और जनसेना को भी। तो विन विन सिचुएशन है ये तीनों पार्टियों के लिए और एनडीए के लिए तो है ही। तो इस अंक में इतना ही। नमस्कार।